हेलो अब्रीवन कैसे हैं सभी दोस्तों आएम डॉक्टर अंकित गुएल और एक बाद फिर से आप सभी का स्वागत है आप ही के इस चैनल अंकित फाइनस अकेड़मी में हैं दोस्तों इन्वेस्टमेंट से रिलेटीड आज एक अच्छा उप्शन में आपके सामने लेके आय इस फाइनेशल यर की बात करते हैं तो यह 20 अपरेल से 24 अपरेल तक ओपिन रहेगा इस जुरेशन में आप इंवेस्ट कर सकते हैं और आप ऑन-लाइन भी इंवेस्ट कर सकते हैं जो बहुत जल्दी हो जाता है तो दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं इसके प्राइस की तो यह जो गोल्ड प्राइस है दोस्तों यह तीन दिन का एवरेस गिया जाता है और जिसके बेसिस पर गवर्मेंट ने जो इसका प्राइस रिसाइट किया है वो पर ग्राम का रूपी 4,639 है और यह एक्सपेक्टेशन भी है कि साल के अंत में जाते जाते गोल्ड 55,000 प्राइस करेंगे तो गवर्मेंट यह आपको 50 रुपए का डिसकाउंट दे रही है और यहां पर ग्राम आपको पड़ेगा 4,589 का अब दोस्तों आप पैसा तो लगा रहे हैं पर क्वेशन उठता ही कब तक लगेगा तो दोस्तों गवर्मेंट जो इसकी वोल्डिंग पि दोस्तों Anything आप कितनी मिन्यमम क्वेशन सकते हैं तो दोस्तों आप 1 गूल्ड भी खरीद सकते हैं और बन वालेते हैं पर आपको कोई interest नहीं मिलती पर इस sovereign gold bond scheme की सबसे बड़ी खासियत ही है कि जित्ता भी आपने invest किया है उस पर आपको 0.5% के सापसे सालाना interest भी मिलेगी और जो आपको हर half year early में मिल जाये करेगी और आपके account में पैसे credit हो जाये करेंगे दोस्तों next बात करते हैं कि मैं इसमें invest कैसे करूं तो दोस्तों invest हम 3 तरीके से कर सकते हैं तो आपका टेक्स लगेगा इस पर अगय आप इसको sale करते हैं ठीक है और कब जब आपकी maturity हो जाती है तो उस वक्त जो आपको benefit मिलता है दोस्तों जो profit हुआ है generally तो उस पर capital gain tax लगता है पर अभी इस पर tax नहीं लगीगा यह आपको totally free कर दिया जाएगा और दोस्तों maturity के rate क्या होंगे तो government decide करेगी Indian bullion and jewelers association जो उस वक्त के price होंगे तीन के average लिया जाएगा उस basis पर आपको पैसा आपको दिया जाएगा साथी साथ bell icon press करेगा और हमारे बहुत से वीडियोज अविलेबल है टेक्सेशन इंवेश्मेंट से रिलेटीड आप उमको देखके अपना right investment portfolio बना सकते हैं decision ले सकते हैं तो हमाई साथ बने रहन के लिए thank you